हेलो और नमस्कार दोस्तों, मैं निर्मला तड़ागी from the department of remote sensing and GIS आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी के कम्युनिटी रेडियो स्टेशन 91.2 एफएम पर। तो आज हम बात करेंगे जीआईएस के बारे में। जीआईएस क्या है, ये कैसे काम करता है और इसका उपयोग हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं। तो सबसे पहले जीआईएस के बारे में चर्चा शुरू करने से पहले मैं आप सभी श्रोतागणों को ये बताना चाहूँगी कि हमारे यहाँ उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी में MSc in geo informatics GIS course फिर से स्टार्ट हो चुका है। जो भी इसमें एडमिशन लेने के इच्छुक हैं, वो अधिक जानकारी के लिए हमारी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट और यूनिवर्सिटी के टोल फ्री नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं जीआईएस के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं जीआईएस के फुल फॉर्म की। जीआईएस ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम तीन शब्दों से मिलकर बना है। First is geography, G for geography, geography का मतलब है location, I for information, information means data, और S for system, system means integration, यानी कि टेक्नोलॉजी के द्वारा डेटा कैसे हम प्रदर्शित कर सकते हैं। तो जीआईएस और ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, जिसे हिंदी में हम कहते हैं भौगोलिक सूचना प्रणाली, जो कि अब दुनिया की सबसे महत्वपूर्ण और सबसे उन्नत तकनीकों में से एक है। लगभग हर क्षेत्र जैसे map making, mineral exploration, agriculture, planning, health और even defence and supply chain management में भी भौगोलिक सूचना प्रणाली शामिल है। एक एग्जाम्पल के तौर पर हम इसे समझ सकते हैं। जब हम, मेरे हिसाब से आप सबने ही गूगल मैप्स का यूज किया है, तो जब भी हम गूगल मैप ओपन करते हैं और उसमें हम कोई भी एक जगह सर्च करते हैं, उसमें आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कलर्स देख सकते हैं, जैसे red, green, yellow and blue. तो हम जब फाइंड करते हैं किसी एक लोकेशन में आपको जाना है, जैसे हमें यहाँ से दिल्ली जाना है, तो हमें वो दिल्ली का शॉर्टेस्ट रूट दिखाता है और उस रूट में कई कलर्स होते हैं जिससे हमें पता चलता है कि कहाँ पर कितना ट्रैफिक है। अगर रेड कलर दिख रहा है तो काफी ज्यादा ट्रैफिक है, ब्लू दिख रहा है तो यानी कि आपकी रोड क्लियर है। तो ये सारी सुविधाएं हमें जीआईएस और ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम की तकनीक का उपयोग करके मिलती हैं। इस तकनीक का उपयोग करने के लिए हम रिमोट सेंसिंग या जीपीएस के थ्रू हमें इससे डेटा लेते हैं। जीपीएस के बारे में शायद सबने सुना होगा। तो अभी हम रिमोट सेंसिंग और जीपीएस के बारे में ज्यादा ना जान के हम जीआईएस की तरफ ज्यादा जानेंगे। तो अब हम ये समझाने की कोशिश करेंगे कि वास्तव में जीआईएस है क्या। जीआईएस की परिभाषा के द्वारा एक भौगोलिक सूचना प्रणाली यानी कि जीआईएस एक कंप्यूटर प्रणाली है जो कि पृथ्वी से स्थानिक रूप से डेटा को कैप्चर करती है, स्टोर करती है, एनालाइज यानी कि विश्लेषण करती है, मैनिपुलेशन करती है और उसके बाद डिस्प्ले करती है।
जिसके लिए वो विभिन्न तकनीकों का, विभिन्न प्रणालियों का उपयोग करती है। तो हम बात करते हैं जीआईएस प्रणाली के लिए कौन से बेसिक कंपोनेंट्स हैं, बुनियादी घटक हैं जिनकी हमें आवश्यकता होती है। तो इसमें मेन इंपॉर्टेंट जो कंपोनेंट्स हैं वो है हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, डेटा, लोग और प्रक्रियाएँ। तो पहला है हार्डवेयर। हार्डवेयर से हम सभी समझते हैं जैसे कंप्यूटर, प्रिंटर, मोबाइल और जीपीएस, जिसके थ्रू हम डेटा कलेक्ट करते हैं, डेटा मैनिपुलेट करते हैं। सेकंड इज सॉफ्टवेयर. सॉफ्टवेयर में हम लोग डेटा मैनेजमेंट का काम करते हैं, जिसमें कई तरीके के सॉफ्टवेयर हैं, जैसे इंपॉर्टेंट है आर्क जीआईएस या क्यू जीआईएस। उसके बाद तीसरा आता है डेटा। डेटा मतलब आंकड़े, सूचना जो हमें प्राप्त होती है। फिर आता है पीपल मतलब लोग, जो कि उस डेटा का यूज करते हैं, जैसे जीआईएस स्पेशलिस्ट जो होते हैं। और लास्ट है प्रोसीजर यानी कि प्रक्रिया। अब अगला सवाल ये उठता है कि जीआईएस काम कैसे करता है। जीआईएस के संचालन में मेनली दो तरीके के स्टेप्स हैं जिसके द्वारा जीआईएस का यूज किया जाता है, जिसके द्वारा जैसे जीआईएस का डेटा लिया जाता है। तो पहला है स्पेशल डेटा और दूसरा है एट्रीब्यूट डेटा। तो first is spatial data input, जिसे कि हिंदी में कहते हैं स्थानिक डेटा इनपुट, जो विभिन्न स्रोतों से डेटाबेस को एकत्र करने की एक प्रक्रिया है। आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं कि पहला चरण जो है डेटा को छांटना है, इसलिए हमारा पर्पस और गोल क्लियर होना चाहिए कि हमें उस डेटा का यूज कैसे करना है। दूसरा स्टेप है एट्रीब्यूट डेटा। एट्रीब्यूट डेटा स्थानिक विशेषताओं की विशेषताओं का वर्णन करता है। इसे अक्सर हम टेबुलर डेटा के रूप में लेते हैं। टेबुलर मीन्स पूरा टेबल बना के हम इसका यूज करते हैं। यह स्थानिक विशेषताओं के बारे में जानकारी देता है। जैसे ही हम दोनों डेटा का चूज कर लेते हैं, उसके बाद हम इसे जीआईएस प्रोग्राम में दर्ज कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम स्पेशल डेटा को फीड करते हैं और सेकेंडली एट्रीब्यूट डेटा को फीड करते हैं। अगर हम इसमें अंदर समझना चाहें तो आप एक उदाहरण से समझ सकते हैं। जब हम गूगल मैप को ऑन करते हैं और किसी स्थान की खोज करते हैं, गूगल पर सर्च करते हैं, किसी भी एक लोकेशन को आप ले सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम अपनी यूनिवर्सिटी का ही ले लेते हैं। जैसे हम गूगल करेंगे उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी, तो एक पॉइंट में आपको दिखेगा कि यूनिवर्सिटी की लोकेशन कहाँ पर है, वो आपको दिख जाएगी। तो ये हमारा ये स्पेशल डेटा है कि आपको एक लोकेशन आपको दिखाई दे रही है। उसके बाद हम यूनिवर्सिटी पर क्लिक करते हैं तो हमें कई अन्य जानकारियां मिलती हैं और हमें पता चलता है कि यूनिवर्सिटी की डायरेक्शन क्या है, वो हमसे कितनी दूरी पर स्थित है, या यूनिवर्सिटी में कितनी ब्रांचेज हैं, हमारी यूनिवर्सिटी कितनी सुविधाएँ देती हैं, कौन-कौन से पाठ्यक्रम यहाँ पर प्रदान किए जाते हैं, विश्वविद्यालय में कितने स्कूल्स उपलब्ध हैं। तो ये सब डेटा जो हमें मिलता है वो कहलाता है एट्रीब्यूट डेटा, जिसे कि हिंदी में गैर स्थानिक डेटा या विशेषता डेटा भी कहा जाता है। जीआईएस सॉफ्टवेयर में डेटा एंटर करने के बाद अगला स्टेप होता है डेटा को वेरिफिकेशन और एडिटिंग करने का, जिसका तात्पर्य ये है कि जीआईएस सॉफ्टवेयर में जो भी डेटा कैप्चर किया गया है उसमें कोई भी एरर ना आए और जो भी एरर अगर आपको दिख रही है तो वो उसका हम करेक्शन कर लें और हमें एक एक्यूरेट डेटा मिल सके। डेटा वेरिफिकेशन एंड एडिटिंग करने के बाद स्पेशल और एट्रीब्यूट डेटा, जो दोनों डेटा हमने कैप्चर किए हैं, उनको लिंक करने की प्रक्रिया की जाती है, उनको आपस में जोड़ा जाता है। और अंत में सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है स्पेशल एनालिसिस का, यानी कि स्थानिक विश्लेषण का। इस डेटा के द्वारा जीआईएस वास्तविक दुनिया के बारे में सवालों के जवाब देने के लिए डेटाबेस को तैयार करता है। वो सवाल जो हम गूगल के द्वारा उससे पूछते हैं, उसका आंसर देने के लिए एक डेटाबेस तैयार हो जाता है। जीआईएस के द्वारा हम जो भी डेटाबेस तैयार कर रहे हैं, उसका उपयोग location identification, water management, geology, navigation, tourism, surveying, disaster management, natural resources, oil spilling, regional development और गवर्नमेंट के उपयोग आदि के लिए किया जाता है। संक्षेप में कहें तो जीआईएस और इसके अनुप्रयोगों का व्यापार, उद्योग, सरकारी मुद्दों के साथ साथ आम जनता के लिए भी बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंस है। तो दोस्तों, मुझे आशा है कि आप सभी जीआईएस के बारे में संक्षेप में थोड़ा बहुत जान गए होंगे। धन्यवाद।